परिचय। ऋतिक ने अपने और अपने दोस्त के लिए कॉफ़ी बनाई। उसने 100 मिलीलीटर पानी, दो चम्मच चीनी, दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर और 100 मिलीलीटर दूध इस्तेमाल किया। अगर उसे 10 व्यक्तियों के लिए कॉफ़ी बनानी हो तो हर सामग्री की कितनी मात्रा में आवश्यकता होगी? यदि हर सामग्री को पाँच से गुणा करें तो वो 10 व्यक्तियों के लिए कॉफ़ी बना सकता है। इसी तरह की स्थितियाँ हमारे सामने भी आती हैं, जिनमें हम देखते हैं कि एक की मात्रा में अंतर से दूसरे की मात्रा में अंतर पड़ता है। उदाहरण के लिए, अगर खरीदी गई किताबों की संख्या बढ़ती है तो उनकी कुल कीमत भी बढ़ जाती है। आप जितनी अधिक कसरत करते हैं, उतने ही सुडौल हो जाते हैं। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। भिन्नता की अवधारणा पर चर्चा करना, समानुपात को परिभाषित करना, प्रत्यक्ष भिन्नता के अंतर्गत समस्याएँ सुलझाना, विलोम अनुपात को पहचानना, विलोम अनुपात के अंतर्गत समस्याओं का मूल्यांकन करना। समानुपात। यदि एक लीटर दूध की कीमत नौ रुपए है तो पाँच लीटर दूध की कीमत क्या होगी? जवाब है पैंतालीस रुपए। इसी प्रकार हम सात लीटर या नौ लीटर दूध की कीमत निकाल सकते हैं। यदि दूध के लीटर बढ़ते हैं तो कीमत भी इस तरह बढ़ती है कि अनुपात स्थिर रहता है। उदाहरण, मान लो एक जीप चार लीटर पेट्रोल में 50 किलोमीटर चलती है तो आठ लीटर में कितना चलेगी? उत्तर है 100 किलोमीटर। हमने इस उत्तर के लिए गणना इस प्रकार की। चार लीटर पेट्रोल में 50 किलोमीटर दूरी तय की। आठ लीटर पेट्रोल चार लीटर का दुगना है तो 50 गुणा दो बराबर 100 किलोमीटर। मान लो पेट्रोल की खपत है x लीटर और उससे तय की गई दूरी है y किलोमीटर तो निम्नलिखित तालिका पूरी करें। समानुपात। जैसे जैसे x बढ़ता है वैसे वैसे y का मूल्य भी इस तरह से बढ़ता है कि अनुपात x बटे y नहीं बदले। ये स्थिर, मान लीजिए k रहता है। X और y समानुपात में हैं। यदि x बटे y बराबर k या x बराबर ky।
पिछले उदाहरण चार बटे पचास बराबर आठ बटे सौ में, जहाँ चार और आठ लीटर में उपभोग किए गए पेट्रोल की मात्राएँ x हैं और पचास और सौ किलोमीटर में तय की गई दूरी y है। जब x और y समानुपात में हैं तो हम लिख सकते हैं x एक बटे y एक बराबर x दो बटे y दो, y एक y दो घटा y के मूल्य हैं, जो क्रमशः x एक x दो के अनुपात में है। उदाहरण दो, पचास मीटर ऊँची एक मीनार की 35 मीटर लंबी परछाई पड़ती है तो समान परिस्थितियों में उस प्रकाश स्तंभ की ऊंचाई क्या होगी, जिसकी 45 मीटर लंबी परछाई पड़ती है? हल, मान लीजिए प्रकाश स्तंभ की ऊंचाई है x मीटर। हम तालिका बनाते हैं, जैसे कि नीचे दिखाई गई है। ऊंचाई जितनी अधिक होगी, परछाई उतनी ही लंबी होगी। इसलिए ये हुआ समानुपात। हम निम्नलिखित संबंध अपनाएँगे। प्रकाश स्तंभ की ऊंचाई है चौसठ दशमलव दो मीटर। ये संबंध इस प्रकार लिखा जा सकता है। उदाहरण, एक विमान 520 किलोमीटर प्रति घंटा की समान गति से उड़ रहा है। 45 मिनट में वो कितनी दूरी तय करेगा? 500 किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा? हल, मान लीजिए 45 मिनट में तय की गई दूरी x किलोमीटर और 500 किलोमीटर की दूरी तय करने में लगा समय y मिनट है। चूँकि गति समान है, इसलिए तय की गई दूरी समय के समानुपात में होगी। यहाँ x बराबर 390 किलोमीटर मिलेगा। एक विमान 45 मिनट में 390 किलोमीटर की दूरी तय करता है। चूँकि गति समान है तो तय की गई दूरी समय के समानुपात में होगी। यहाँ y बराबर सत्तावन दशमलव छह नौ किलोमीटर मिलेगा। विमान ने समय लिया अट्ठावन मिनट। विलोम अनुपात। दो मात्राएँ कभी इस तरह से भी बदल सकती हैं, जिसमें एक मात्रा बढ़ती है और दूसरी घटती है। जैसे जीरोक्स प्रतियों की संख्या बढ़ती है और लागत कम हो जाती है। इसी प्रकार श्रमिकों की संख्या बढ़ती है और काम खत्म करने में लगने वाला समय घट जाता है। उदाहरण।
एक हौद को दो घंटे तीस मिनट में भरने के लिए पाँच टैंकर चाहिए। उसी तरह के यदि केवल तीन टैंकर हों तो हौद भरने में कितना समय लगेगा? टैंकर जितने कम होंगे, हौद भरने में समय उतना अधिक लगेगा। तो ये विलोम अनुपात हुआ। इस तरह तीन टैंकरों को हौद भरने में लगे चार घंटे और दस मिनट। विलोम अनुपात। उदाहरण, एक कक्षा में तीस छात्र हैं। उनके लिए 18 मेजों की ज़रूरत है। अगर 15 छात्र और आ जाएँ तो कितनी मेजों की ज़रूरत पड़ेगी? छात्रों की संख्या बढ़ेगी तो कक्षा के लिए ज़रूरी मेजों की संख्या भी बढ़ेगी। ये समानुपात है। इस तरह जितनी मेजों की ज़रूरत पड़ेगी, वे हैं सत्ताईस। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएँ। अगर दो राशियाँ x और y इस तरह एक साथ बढ़ती घटती हैं कि उनके समकक्ष मूल्यों का अनुपात स्थिर रहे तो वो समानुपात में मानी जाती हैं। अगर x बटा y बराबर k है, यहाँ k सम संख्या है तो कहा जाएगा x और y समानुपात में बदलते हैं। ऐसे मामले में यदि y के मूल्य y1, y2 है जो क्रमशः x की x1 और x2 के मूल्य के समकक्ष है तो x1 बटा y1 बराबर x2 बटा y2। दो राशियाँ x और y विलोम अनुपातिक कही जाती हैं। अगर x में वृद्धि होने से y में अनुपातिक गिरावट और इसके विपरीत भी इस तरह आती हो कि उनके समकक्ष मूल्यों का परिणाम स्थिर रहे, अर्थात अगर xy बराबर k है तो कहा जाता है कि x और y में विलोम अनुपातिक बदलाव होता है। इस स्थिति में यदि y1, y2, y के मूल्य हैं जो क्रमशः x के मूल्य x1, x2 के समकक्ष हैं, तो x1, y1 बराबर x2, y2 या x1 बटा x2 बराबर y2 बटा y1।